सुनिए भाई और बहनों, हिंदुस्तान का चौकीदार चोर है अरे भाईया, चौकीदार चोर है चौकीदार चोर है वारे मेरे नामदार, वा जिसके पिताजी ने बोफोर्स गोटाले के दलाल को भगाया भोपाल गैस कांड के आरोपी को भगाया ना ना वो चोड थोड़ी है जिसकी सरकार में कोल गेट, कॉमन वेल्ट, आदर सोसाइटी, नेवी लिंग कांड जैसे अर्बो खर्बो के एतिहासी घोटाले हुए है वो तो दे मानुश है भाईया पर जिसने 15 साल के बतौर CM और 4 साल के बतौर PM के करियर में कभी 5 रुपे भी नहीं लिए तो वो चोकीदार आच चोर है वारे मेरे नामदार वाह नीरव मोदी की कॉक्टेल पार्टी में गुलचर्रे उड़ाने वाला और मालिया की किंग फिशर प्लेन में फ्री के एश करने वाला खांदान तो देशबक्त है पर जिसकी 90 साल की मा आज भी आटो रिक्षा में ट्रेवल करती है वो चोकीदार चोर है जिसकी सरकार में इन नीरव मोदी और मालिया को हजारो करोड के लोन पाट दिये अफकोर्स फेवर्स के बदले तो वो चोर लुटेरो को कड़ा करने वाले चोर नहीं है पर उन्हें वापस लाने के लिए दुनिया भर में कड़ा सिकन姐 कसने वाले हमारे चोकीदार चोर है वारे मेरे नामदार बाप ने जैसे बोफोर्स में कमीशन खाया वैसा कमीशन रैफेल में नहीं मिला तो जिसने दस-दस साल तक एक प्लेन नहीं खरीदा पूरे देश की सुरक्षा दाव पर लगाई अगस्ता वैसलेंड चौपर में पैसे खाय सेना को धर्म के नाम पर बाटने की कोशिश की वो तो भाई सहाब सबसे बड़े देश फ्रेमी लोग है पर जिसने आते ही सेना को बुलेट प्रूफ जैकेट दिलाए वन रैंक वन पैंशन दिलाई रैफेल विमानों का सस्ते से सस्ता सौदा जल से जल निप्टाया वो विचारा आज सफाई देता फिर रहा है क्यूंकि चौकीदार तो चोर है वारे मेरे नामदार वाह क्या कमाल की दोगला पंती है जिसका जीजा किसानों की जमीन हडब गया वो तो पवित्रता की गंगा है गंगा और चोर कौन है जिसने किसानों को डेड़ गुना समर्तन मुल्य दिया जिसने किसानों को क्रेडिट सीधा उनके खाते में देना शुरू किया वारे मेरे नामदोर वार और एक बात बताओ जिसकी माँ बिना बिजनस के विश्व की चौथी सबसे धनिक महिला मानी जाती है इंग्लेंड की रानी से भी जादा रिच मानी जाती है जो खुद मा बेटे हजारो करोड के नेशनल हैरल घोटाले में जमानत पर बाहर घूम रहे है कुल मिलाकर जो खुद चोर जिसकी मा चोर जिसका बाप चोर जिसका जीजा चोर जिसका पूरा खांदान चोर वो चोर आज शोर मचा रहे है कि देश के लाखो चोरों को पकड़ने वाला चौकीदर चोर है हद है भाईया दरसल सचाई किया है मैं बताती हूँ जो इमानदार नेता अब तक हम नायक जैसी फिल्मों में देखा करते थे वो अब असल में आ गया है इसलिए तो इन सभी नामदारों की लंका में आग लगी पड़ी है अरे नहीं नहीं भाईया तालिया मत बजाओ, तालिया मत बजाओ, हम में से एक एक जानता है कि ये बाप दादा के जमाने से चोर है पर फिर भी ये आए दिन हमारे सामने उल्टा शोर मचाते है देखिए सौ बात की एक बात चौकीदार तो जागा हुआ है पर अब जरुरत है हमें जागने की और इन चोरों की नीन धराम करने की अगर आपको लगता है कि काजल हिंदुस्तानी की बात में दम है तो पहुचा दीजिए ये वीडियो घर घर तक ताकि हर घर से आवाज आए भारत माता की जै भारत माता की जै